नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। देखिएगा, सबसे पहले हथेली का आकार दिखाई दे रहा है। बहुत सुंदर हथेली है, पूरी तरह से आयताकार, इसे कहते हैं दार्शनिक हथेली। ऐसे जो भी लोग होते हैं, चाहे वो महिला हो या पुरुष हो, और कोई भी हाथ देखें आप, चाहे दाहिना हाथ देखें चाहे वाम हस्त देखें, मानी राइट या लेफ्ट, कोई भी देखें, आकार दृक की दृष्टि से अगर आपका ऐसी हथेली है तो निश्चित ही आपके जीवन में ज़्यादातर पॉजिटिव सोच हावी रहेगी। एक एनालिटिकल स्वभाव के आप व्यक्ति रहेंगे। और चाहे करियर का मामला है जिसमें बोलने से बहुत ज़्यादा काम चलता हो, जिसमें मस्तिष्क का काम बहुत ज़्यादा करना पड़ता हो, ऐसा करियर ऐसे लोगों के लिए सुटेबल रहता है, तरक्की देने वाला रहता है। ये लोग उसमें उन्नति करते हैं और बड़ी कामयाबी पाते हैं। और आपकी हथेली में ठीक यही दिखाई दे रहा है। दूसरी बात, अगर हथेली में ध्यान से देखें तो ये उंगलियों के जो लास्ट पोरवे हैं वो बता रहा है कि जीवन काल के 35वें वर्ष तक धन के मामले में तीन चीजों में से एक या दो चीज रही होंगी। या तो संघर्ष रहा होगा, या तो जो है खर्चीला स्वभाव रहा होगा, या तो धन के महत्व को समझ नहीं पाए होंगे, लेकिन इनमें से एक या दो चीज ज्यादा रही होंगी। हाँ, खर्चीला स्वभाव ता उम्र बना रहेगा और इसका कोई उपाय नहीं होता, ये व्यक्ति के ऊपर निर्भर करता है कि वो अपने को कैसे कंट्रोल करे। तो अपने को कंट्रोल करके आपने रखना है अगर सही रूप में आपने धन बचाना है। स्पष्ट तरीके से आपका भाग्य योग का निर्माण भी हो रहा है, जिसमें आप आपकी हथेली बता रही है कि आप अपने जीवन काल में प्रतिष्ठा और दौलत दोनों जबरदस्त रूप में कमाने वाले हैं और बहुत जल्दी आपका वो समय आने वाला है। दूसरी बात देखिएगा, यहाँ पे ये आपकी हृदय की लकीर है, ये आपकी शानदार रूप में मस्तिष्क की लकीर है, ये यहाँ से निकल करके आपकी जीवन की लकीर है और जीवन के लकीर से निकलकर एक रेखा इस प्रकार से आती हुई दिखाई दे रही है। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो अंग्रेजी का एक अक्षर बनता है एम, वो स्पष्ट रूप से दिख रहा है। अब ये एम का आकार क्या बता रहा है? ये बता रहा है कि जो आपके पंच तत्व हैं, पंचभूत, जिनसे शरीर बना हुआ है आपका, फाइव एलिमेंट, जो आपके शरीर के आठों चक्र हैं, जो आपकी पांच ज्ञान इंद्रियां हैं और पांच कर्म की इंद्रियां हैं, इनके अनुसार अगर देखा जाए तो भगवान शंकर देवादिदेव महादेव आपके इष्ट देव हैं और इस प्रकृति की देवी माँ पार्वती आपकी अधिष्ठात्री देवी हैं। और जितना ज़्यादा आप शरणागति की स्थिति में जाएंगे, जितना समर्पण रहेगा, जीवन में निश्चित तौर पे आपको दिव्यता और भव्यता की प्राप्ति होगी। ये स्पष्ट दिख रहा है, इसमें एक स्पष्ट रूप में यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है। दूसरा अगर हम यहाँ पे देखें, इसको मैं मिटा लेता हूँ। यहाँ पे आपकी हथेली में अगर हम इस उंगली को देखते हैं तो ये पूरी तरह से झुकी हुई दिखाई दे रही है, कर्व लेती हुई दिखाई दे रही है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ। इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं आपके अंदर धार्मिक भावनाएं बड़ी मात्रा में हैं। आप ईश्वर में विश्वास रखने वाले व्यक्ति हैं। अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना आपकी दिखाई दे रही है और आप अपने जीवन काल में अपने धर्म के प्रति कहीं ना कहीं जो है आशावान व्यक्ति है। आपके अंदर या आपके व्यक्तित्व को कभी भी जो क्रूरता है, जो निष्ठुरता है, ये चीज नहीं छू पाएंगे। आपके अंदर करुणा का भाव रहेगा, दया का भाव रहेगा और कहीं ना कहीं जो इंसानियत के गुण हैं आपकी जीवन में बने रहेंगे। और गुरु आशीर्वाद आपके वंश में चलता हुआ दिखाई दे रहा है, वो भी भगवान बृहस्पति, भगवान नारायण की जो शक्ति है ना, ये आपके वंश में है। कहीं ना कहीं ये तत्व आपके अंदर है, जबकि आपके जो है अधिष्ठात्री देवी माँ पार्वती है, आपके इष्ट देव भगवान शंकर है, लेकिन जो आशीर्वाद रूप में है वो भगवान बृहस्पति का है।
आगे चलकर आपको इसका ज़बरदस्त रूप में फायदा होगा। आप कहीं ना कहीं जो ये प्रसिद्धि दिलाएगा आपको, बहुत बड़ा यश दिलाएगा, बहुत मान सम्मान दिलाएगा। आप अचानक सोचने बैठ जाएंगे कभी-कभी कि ये प्रतिष्ठा मुझे किस वजह से मिली है। अभी जैसी भी स्थिति हो, आगे वास्तव में देखेगा। अब आप फिर ऐसी स्थिति आएगी, आप धन के बारे में सोचना बंद कर लेंगे, चाहे आपके पास कम आ रहा है, चाहे आप अपने घर के अंदर जो है, पहले तो बहुत अच्छा है, लेकिन एक उदाहरण दे रहा हूं मैं, बस केवल उदर पूर्ति हो रही है, ज़्यादा कुछ नहीं है, तो भी आपको ऐसा सम्मान समाज में मिलेगा, ऐसी प्रतिष्ठा मिलेगी, ऐसा यश आपके व्यक्तित्व को मिलेगा कि आप धन ऐसी छोटी मोटी चीज़ों के ऊपर कभी नहीं सोचेंगे। ये गुरु का प्रभाव आपके जीवन में बेहतरीन स्थिति में दिखाई दे रहा है, जिसके पंच तत्व में योग राज बैठा हुए है, योग तत्व है, बहुत बड़ी चीज है, जिसके पंच तत्वों में प्रकृति की अधिष्ठात्री देवी का तत्व समाहित है। अपने आप में ऐसा व्यक्ति धन्य होता है और जीवन के शुरुआती क्षणों में ऐसे लोगों के करीबन मिडिल अवस्था तक, चौंतीस पैंतीस वर्षों की, पैंतीसवें वर्ष तक की अवस्था में ऐसे लोगों के जीवन में यकीन मानिएगा आप, ऐसे लोगों के जीवन में संघर्ष और कठिनाइयां भी आती हैं, पूर्णता की प्राप्ति नहीं होती है। हाँ, छत्तीसवें वर्ष से जीवन में निखार आने बैठ जाता है और जीवन काल के बयालीसवें वर्ष से चीजें बेहतरीन अवस्था में आती हैं। इकता अब आपके जीवन में इसकी वजह से देखें तो जो आपका ये वर्ष चल रहा है, इस वर्ष में कहीं ना कहीं संघर्ष रहेगा आपके जीवन में। जो अगला वर्ष है, अब अगले वर्ष में आप प्रवेश करेंगे अपने जीवन काल के नूतन वर्ष में, 2023 नहीं, जो आपका नूतन वर्ष लगेगा आपके जीवन का। जैसे आप जो है अभी सपोज 40 वर्ष के हैं और आपका जीवन का जब इकतालीसवां वर्ष लगेंगे, यदि आप 41 के हैं तो आपके जीवन का जब बयालीसवां वर्ष लगेगा, तब ये जीवन में संघर्ष ज़्यादातर हट जाएगा, थम जाएगा, ठीक है ना, और चीज़ें बेहतरीन होनी शुरू हो जाएंगी। जो प्रतिष्ठा है, जो धन है, ये आपके जीवन में अपने आप खींचा चला आएगा। इस प्रकार की स्थितियां ये बना रहा है। लेकिन इस वर्ष तक, एक वर्ष तक आपको कहीं ना कहीं संघर्ष भी झेलना पड़ेगा। जल्दबाजी कर ली, भावनाओं में आके निर्णय ले लिया, उतावलापन दिखा लिया, धनहानि भी होगी। व्यापार कर रहे हैं और ये चीज दिखा ली तो व्यापार हानि भी होंगी। खासकर पार्टनरशिप में कर रहे हैं तो ज़्यादा फर्क पड़ेगा। और अभी ये चीज़ दिख रही है कि बहुत अच्छी खासी मेहनत करने के बाद आपके जीवन में धन आएगा और खासकर जीवन में धन कमाने की स्थिति भी बड़े रूप में थोड़ी लेट आती हुई दिख रही है। हाँ, अगले वर्ष से चीजें बेहतर होने बैठ जाएंगी और भाग्य योग का निर्माण करने बैठ जाएंगे। फिर भी कुदरती तौर पे देखें तो ये उंगली बता रही है कि कुछ ज़्यादा मेहनत और अच्छी खासी परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में सफलता है, लेकिन बड़ी है, स्पष्ट दिखता हुआ यहाँ पे नजर आ रहा है। अब यहाँ पे अगर आप एक चीज़ देखें तो सुखद जीवन जीने की चाह बनी रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी बना रहेगा, ये स्पष्ट दिख रहा है। जो आपकी मानसिक क्षमता है, जो आपकी आध्यात्मिक क्षमता है, वो शानदार रहेगी। स्वाभिमानी होंगे, स्वाभिमान की ताकत बहुत अच्छी रहेगी, नॉलेज बहुत अच्छा रहेगा, आत्मज्ञान भी बहुत सुंदर रहने वाला है, ये स्पष्ट दिख रहा है। और भाग्य निर्माण कर रही है ये लकीरें, तो भाग्य योग बना रही है। पूरी तरह से झुक रखी है मिडिल फिंगर की तरफ। यश पाने की इच्छा रहेगी, नेम फेम पाने की इच्छा रहेगी और अपने कार्यों में विस्तार हो जाए इसकी इच्छा रहेगी। यहाँ पे जो है ये बड़ी दिखाई दे रही है, ये छोटी दिखाई दे रही है। इससे तो चीज़ों में रिस्क लेने की ताकत बनी हुई है, चीज़ों में जोखिम उठाने की ताकत बनी हुई है और इसमें कहीं कोई अगर नुकसान हो जाए तो गिरकर पुनः उठने की ताकत भी दिखाई दे रही है, क्षमता भी दिखाई दे रही है। और इसको कहते हैं हिम्मती स्वभाव, ये आपके अंदर है। और निश्चित ही भगवान सूर्य के कारण, सूर्य बहुत आगे आपको क्या देगा आपने कभी सोचा भी नहीं होगा जीवन में, इसके कारण आप यशस्वी होंगे, समाज में मान प्रतिष्ठा यश पाने वाले होंगे, फेम पाने वाले होंगे और सफलतम व्यक्ति होंगे, ये स्पष्ट दिख रहा है। यहाँ पे यहाँ पे ये पूरी तरह से झुक रखी है, बस धन कमाने की जबरदस्त ललक है, लेकिन पहले पूर्व तक नहीं पहुंच पा रही। अरे इतना ही तो बनाना है, नाखून बढ़ाइएगा, नेचुरल तरीके से फायदा होगा। अभी थोड़ा मनी मैनेजमेंट में, कागजों के रख रखाव में और अकाउंटेबिलिटी में हल्की कमी दिखाई दे रही है, आगे चलकर इसकी पूर्ति हो जाएगी। यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो सबसे बड़ी चीज है आपकी हथेली में ये बुद्धि की रेखा सूर्य पर्वत पे ये बता रही है कि आपको अपने क्षेत्र पर, अब मैं अच्छी चीजें बता रही हूं जो एक भाग्य योग निर्माण करा रहा है।
आपको अपने क्षेत्र में ऐसी नॉलेज रहेगी, ऐसी बेसिक नॉलेज रहेगी कि लोग पूछ पूछ कर काम करेंगे। दूसरी बात, आप यहाँ से ध्यान से देखिएगा, इस प्रकार से एक पुष्ट रूप में बहुत बड़ा त्रिकोण आपकी हथेली पर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। कैसा त्रिकोण, ये मंदिर भी बन रहा है, मैं दिखा रहा हूँ। ये सूर्य पर्वत पर त्रिकोण दिख रहा है और ठीक दो वर्षों के बाद, याद रखिए, लिख के रखिएगा, ठीक दो वर्षों के बाद ये प्रबल रूप में उभरेगा और जबरदस्त फायदा देगा। ये आपको ऐसी नॉलेज अर्जन करवा रहा है कि आप कला के पारखी और सिद्धहस्त हो जाएंगे। ये निशान होने का मतलब है बड़ा घर, बड़ी गाड़ी आपके पास होगी। आपके धनी होने की निशानी बता रहा है ये, और संभव है, असंभव नहीं है। अच्छे खासे धनाढ्य व्यक्तियों की सूची में आप अपना स्थान बना लेंगे। चाहे अभी आप पैतृक रूप से बहुत निर्धन हो, आर्थिक संपन्न ना भी हो, तो एक दिन देखिएगा आप अपनी प्रतिभा के बल पर अधिक धन और बड़ी प्रसिद्धि को हासिल करेंगे। लेकिन इसका पुष्ट होने पे, कब पुष्ट हो रहा है? ठीक दो वर्षों में पुष्ट हो रहा है। ठीक, अब इसके साथ देखिएगा, यहां से आपकी जो है करियर और धन की रेखा निकल रही है। ये इस प्रकार से आप ध्यान से देखिएगा जरा, और यहाँ से एक रेखा यूं आ रही है और ये स्पेशल मंदिर का निर्माण यहाँ पे हो रहा है। अगर मैं इसको इस ढंग से अगर करूं तो ये इस प्रकार से जो है एक मंदिर का निर्माण स्पष्ट तरीके से करा रहा है। बन नहीं पा रहा है मेरे से, लेकिन ये स्पष्ट तरीके से एक अगर आप देखेंगे ये बेस है इसका, और एक ये शानदार मंदिर का निर्माण होता हुआ दिखाई दे रहा है। ठीक, तो ये नीचे वाला जो खाना है ये त्रिभुज बन रहा है, क्या फायदा देगा मैंने बता दिया है, ठीक है ना। अब ये ऊपर वाला है, ये भी एक त्रिकोण है जो शनि से प्रभावित है। अब ये मंदिर का भी रूप है, लेकिन ये अलग-अलग करके हम फायदा बताएंगे इसका, ठीक है ना। ये स्पष्ट तरीके से बता रहा है कि मनुष्य जीवन का सही अर्थ क्या है, ठीक है ना। आपका इस जीवन में जन्म लेने का उद्देश्य क्या है, आप क्या करने आए हैं, किस लिए आपने ये जन्म लिया है, आप इस चीज को बेहतरीन अवस्था में जान जाएंगे।
चाहे आप शास्त्रार्थ करो चाहे न करो, लेकिन आपके अंदर आत्मज्ञान रहेगा और शनि आपको एक बेहतरीन कर्म की ओर ले जाएगा और आपके जीवन में भाग्य योग का निर्माण कराएगा। ये योग जिसकी भी व्यक्ति की हथेली में बनता है, ऐसे जातक अपने जीवन काल में धनवान होते हैं, क्योंकि ये योग धनवान बनाता है। ऐसे लोगों को समाज में प्रतिष्ठा और धन दोनों मिलते हैं। ऐसे व्यक्ति अगर राजनीति में हो तो बहुत बड़ी सफलता की प्राप्ति करते हैं। अगर ऐसे व्यक्ति शुरू से एक समय से निश्चित रूप से अगर अध्यात्म की ओर जाता है तो किसी मठ के मठाधीश, अथवा अगर शिक्षा की तरफ जाता है तो जाने माने शिक्षक होते हैं। और ये मंदिर का यही प्रारूप है, यश कीर्ति, चीजों में विस्तार, जो वास्तविक अंदर की खुशियां हैं, जिसको कहते हैं जीवन का उत्साह, जीवन की ऊर्जा, ये संचय करता है। मंदिर बहुत भाग्यशाली होता है। इसको आज तक पूरे रूप में किसी ने व्याख्यान नहीं किया इसका। ये पूर्व जन्म के जो आपका प्रारब्ध है, जब बहुत पुण्य और उच्च कर्मों से वो प्रारब्ध जो कर्म संचित होते हैं, तो इस स्थान पे मंदिर का निर्माण होता है आपकी हथेली में। अब हथेली में ही क्यों होता है? क्योंकि आपका जो ये शरीर है वर्तमान समय में, इस मनुष्य योनि में, वो किस वजह से आया है? वो आपके पूर्व जन्म के, आपके प्रारंभ प्रारब्ध के कारण, जो अपने पुण्य और उच्च कर्म किए थे, उसके कारण आपके जो आदि पुरुष हैं, आदि पितृ लोक में आदि पितृ हैं आपके, उन्होंने आपके अच्छे कर्मों को देखते हुए इसलिए इस धराधाम पे पुनः भेजा है कि आप अपने कुल की मर्यादा को अच्छी स्थिति में पहुंचाएं। आपके कुल वंशानुगति जो है घटे नहीं, वंश रुके नहीं, वंश आगे निरंतर बढ़ता जाए और आपका जो कुल है एक बेहतरीन कुलीन अवस्था में आ जाए। अभी तो बहुत कुछ होने वाला है। भाग्य योग का निर्माण शानदार हो रहा है। दूसरी बात देखिएगा, मंदिर के साथ साथ जो इसकी एक भुजा है, बाहु है, वो है करियर और धन की रेखा। ये इस प्रकार से जा रही है। अब यहाँ पे भी हल्की मछली बना रही है ये, और बृहस्पति से प्रभावित हो रही है। आने वाले समय में आपका जो करियर का मामला है, जो आपका धन का मामला है, उसमें पूरी तरह से स्टेबिलिटी आ रही है, अस्थायित्व की ओर ये बढ़ रहा है। बहुत जल्दी इन चीज़ों में अस्थायित्व मिलने वाला है आपको। अब ये देखो, ये है, इस पे शनि का और बृहस्पति का प्रभाव पड़ रहा है।
ठीक है ना? रहस्यमय विद्याओं की ओर भी आपका रुझान बढ़ेगा। जैसे हस्तरेखा है, ये रहस्यमयी विद्या है है ना? कुंडली है, जैसे योगा है, जो जागरण करते हैं, कुंडली जागरण होती है, योगाधीश होते हैं, मठाधीश होते हैं, ये जो रहस्यमयी चीज़ें हैं उनकी तरफ आकर्षण बढ़ेगा और उसका ज्ञान नॉलेज भी बहुत अच्छा रखेंगे। दार्शनिक किस्म का व्यक्तित्व रहेगा, अच्छा खासा ज्ञान रखेंगे और वास्तव में बहुत जल्दी जो है जीवन में इस तरह के बदलाव की संभावनाएं दिख रही है। ठीक, अब आपकी इसको कहते हैं हृदय की लकीर, सीधा देवगुरु बृहस्पति पे जा रही है। एक तो अपने बलबूते पे सर्वथा सफल होंगे, दूसरा कहीं ना कहीं सबके लिए सोचने वाला व्यक्तित्व रहेगा, नॉलेज बहुत अच्छी रहेगी, तेजस्वी व्यक्तित्व रहेगा। प्रेम के मामले में भी बहुत अच्छे रहेंगे, जिसको भी प्रेम करेंगे हृदय की गहराई से प्रेम करेंगे, अंत तक निभाने वाला व्यक्तित्व आपका रहेगा, लेकिन स्वाभिमानी होंगे। और स्वाभिमान में कई बार अभिमान का पुट भी आएगा, लेकिन बहुत बड़ी दिक्कतें नहीं हैं, पूर्णतः विश्वासी हैं, विश्वास किया जा सकता है, ऐसा व्यक्तित्व दिखाई दे रहा है। जब आपका सूर्य पे ये चिन्ह एक स्पष्ट रूप में उभर जाएगा, पूर्ण हो जाएगा, आपको मान, पद, प्रतिष्ठा या नौकरी कर रहे होंगे तो ऊंचे पद की प्राप्ति होगी, इसमें कहीं भी कोई शंका नहीं है। और निश्चित ही धीरे धीरे ये पर्वत सूर्य का बता रहा है कि आप उच्च अधिकारी बनने योग्य हो रहे हैं। और ये रेखा बता रही है कि जीवन में आगे चलकर चाहे आप व्यापार करें, चाहे नौकरी करें, चाहे और भी काम करें, समाज में एक श्रेष्ठ जीवन आप व्यतीत करेंगे, ये स्पष्ट दिखता हुआ नजर आ रहा है। ये आपकी बेहतरीन लकीरें हैं। अब यहाँ पे देखेंगे एक लकीर इस तरह से जा रही है, एक लकीर इस तरह। छठी इंद्री आपकी जागृत होने की अवस्था में है। आपकी जीवन काल में भविष्य में क्या घटने वाला है इसका आभास आपको होने लगेगा। और धीरे-धीरे आप जो है किसी को देखते ही कुछ-कुछ चीज़ें जानने बैठ जाएंगे उसके भविष्य के बारे में, अंतर्दृष्टि चीज़ें ये आपके अंदर विद्यमान होगा। ठीक अड़तालीसवें से चौवनवें वर्ष के बीच में आपको अचल संपत्ति का बड़ा लाभ होगा या इसमें आप अच्छे खासा इन्वेस्ट कर लेंगे, जो आगे चलकर दस वर्षों के बाद शानदार रिटर्न देगा। ठीक है ना। हाँ, एक रेखा ये भी जा रही है, लेकिन इस रेखा के अच्छे पहुंचने पे ही इस पे विचार करेंगे।
ये रेखा पूरी तरह शानदार है। आपके अंदर क्रिएटिविटी जन्म ले रही है, आप क्रिएटिव इंसान हैं, आपका बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा है, हर समय कुछ ना कुछ सकारात्मक सोचते रहते हैं, जीवन काल के लिए योजनाएँ बनाते रहते हैं। थोड़ा सा एक चीज है कि प्रायो जब सोचने बैठ जाते हैं तो बहुत ज़्यादा सोचने बैठ जाते हैं, फिर कल्पनाओं में बहुत ज़्यादा डूब जाते हैं और मन भी एकाग्रचित कम होने बैठ जाता है। लेकिन यही चीज़ आपको श्रेष्ठ सफलता भी दिलाएगी, लेकिन आपका मन धीरे-धीरे कल्पनाओं में भी ज़्यादा रहेगा, कल्पना शक्ति बढ़ रही है और आपको निश्चित तौर पे अच्छी खासी यात्राओं का भी जीवन में लाभ मिलने वाला है। यहाँ पे देखिएगा जीवन की रेखा इस तरह से है, फिर इससे इस प्रकार से मिलती हुई दिखाई दे रही है। ये भी मछली का चिन्ह है जो ऊपर की ओर जा रहा है, ज्ञान में वृद्धि करेगा, नॉलेज में, बाकी कुछ नहीं। जहां परिवार को लेके जो आपका परिवार हो, कुटुंब हो, जो केयरता का भाव बढ़ेगा, वहीं अपने जन्म स्थान से दूर बड़ी तरक्की करेंगे, वहीं अपना रहन सहन करेंगे, ये स्पष्ट दिख रहा है। धर्म और अध्यात्म में बहुत अच्छी रुचि रहेगी और अचानक बुढ़ापे में अपने इन्वेस्ट किए हुए पैसों से अच्छा खासा धन मिलने वाला है, स्पष्ट दिखता हुआ यहाँ पे नजर आ रहा है। ये कुछ रेखाएं हैं यहाँ पे, ये भी आपका जो है इसके साथ मिल रहा है और मल्टीपल प्रॉपर्टी देने की स्थिति में आ रहा है। वर्टिकल रेखाएं हैं जो कह रहा है धीरे धीरे कार्य के प्रति जुझारूपन बढ़ रहा है। जिस कार्य को हाथ में ले लेंगे जब तक पूरा नहीं होता तब तक छोड़ेंगे नहीं और इसका लाभ होगा। लेकिन आपकी ये रेखाएं इसे ठीक नहीं माना जाता है। एक तो इसका कलर धीरे धीरे जो आपका शरीर है उससे ज़्यादा काला हो रहा है, ध्यान रखिएगा। दूसरा क्या है कि इसमें जो लकीरें हैं उनको बुरी तरह से बहुत सारी रेखाएं काट रही हैं। इसका मतलब है अभी ये कम से कम दो वर्षों तक संघर्ष की स्थिति देगा और कोई ना कोई चिंताएं आपके मन में रखेगा, ये स्पष्ट तरीके से बता रहा है। अब इसके लिए क्या करेंगे, मैं फिर वही दोहराऊंगा। एक प्रकार का मैं प्राणायाम आपको दूंगा जिसे योगा कहते हैं, मेडिटेशन कहते हैं, दिव्य योग ध्यान क्रिया। दिन में दो बार जरूर करिएगा। एक तो सुबह करिएगा नाश्ता करने के आधा या एक घंटा पहले, और एक शाम को करिएगा रात्रि के समय डिनर करने के आधा या एक घंटा पहले, जी जो भी आपको उचित लगे। तीन महीने तक जरूर करिएगा, आपके जीवन में परिणाम निश्चित तौर पे मिलेंगे।
शुक्र का अगर हम पर्वत देखते हैं तो बेहतरीन है। अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवार कर रखना और नई चीज़ों के प्रति रुझान रहना ये ज़्यादा रहेगा। भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ आपका आकर्षण बढ़ रहा है, चाहे लग्जरी लाइफ है या अल्ट्रा लग्जरी लाइफ है। आपका जो यहाँ पे दोनों मंगल है वो बहुत अच्छे हैं, इसके कारण जीवन में पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा और एक एनर्जेटिक स्वभाव आपके जीवन में हमेशा बना रहेगा। बृहस्पति आपका बहुत अच्छा है, मान सम्मान प्रतिष्ठा बहुत शानदार मिलेगी, लेकिन अभी कुछ समय तक परिवार को लेके हल्की फुल्की चिंताएं भी बनी रह सकती हैं। शनि आपका बेहतरीन है, इसका लाभ मिलेगा। सूर्य में धीरे धीरे अच्छी लकीरें आ रही हैं, इसका लाभ मिलेगा। छोटा काम भी करेंगे तो नेम फेम पाने की इच्छा रहेगी। वर्टिकल लाइनें इसमें भी दिखाई दे रही है। एक तो सेवा भाव बहुत अच्छा रहने वाला है, दूसरा जो व्यापारिक बुद्धि है जिसे सेल्स मार्केटिंग के गुण कहते हैं, ये बढ़ रहे हैं। तीसरा, अगर आप खर्चीले स्वभाव पे थोड़ा लगाम लगा लें तो जीवन के अंतिम समय तक अपने हाथ का पैसा अपने पास रहेगा। वाणी की ताकत आपकी बेहतरीन स्थिति में दिखाई दे रही है, ये बढ़ेगी। चंद्रमा की स्थिति देखें तो आगे चलकर बेहतरीन हो रही है, तो मानसिक रूप में मजबूत स्थिति रहने वाली है और कॉन्फिडेंस लेवल भी बढ़ेगा और शरीर का जो हार्मोनल सिस्टम है वो बढ़िया रहेगा। अगर देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूँ, करने की कोशिश करेंगे तो बेहतरीन स्थिति आपके जीवन में जन्म लेगी। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।